मिल गए है लीवर को साप और सुरचीत रखने का सबसे सस्ता और सबसे आसान उपाए कोई बताएगा नहीं नमस्कार दोस्तों स्वागत है रोगन उसार में एक बहुत ही खास और बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ है जिहां दोस्तों अगर आप दिन के दोरान बहुत ठका हुआ महसूस करते हैं या फिर आत में या फिर पाचन संबंदी समस्याओं से जूज रहे हैं तो एक मौका है कि आप लिवर को एक्ट्राक काम करने के लिए जबजस्ती कर रहे हैं आप सरीर के सभी अंगों में से जिगर सबसे महत्वपूर अंगों में से एक होता है और इसका उपयोग कई प्रकार के कारियों में करने के लिए किया जाता है लेकिन जैसे कि हमारे लिए किड़नी बहुत ही उपयोगी है किड़नी फिलियोर और किड़नी डिरीज अगर होत खाने को पचा सकें जिससे कि हम अपना जीवन जी सकें दोस्तों जीवन में हर व्यक्ति की यहीं इच्छा होती है कि वह हमेशा स्वस्त रहे उसे कभी कोई गंभीर वीमारी का सामना ना करना पड़े लेकिन बिगड़ते दिंचरिया और बदलते खान पान के चलते हर व्यक्त को अपनाते हैं इन चीजों का सेवन करते हैं तो आपका स्तरीर सोस्तर है और लीवर हमेसा साफ रहेगा लेकिन इसे जाने के लिए आपको वीडियो पूरी देखनी होगी क्योंकि हम नहीं चाहते कि आपसे कोई भी खास जानकारी छूटे तो वीडियो को अंतर तक जरूर दे है इसके लिए आल अट्फिकेशन को जरूर सेलेक्ट करें नंबर एक जिया दोस्तों हरी सब्जियों को डायेट में सामिल करने के कई फायदे हैं यह आपके लीवर के लिए पालक सरसों का साग एटलस जैसे कड़वे और हरी पत्तिदार सब्जियां काफी फायदेमंद हो स सकते हैं नंबर दो दोस्तों ब्लूबेरी और सहतूत सहीत कुछ जामून अपने हाई लेवल के एंटी ऑक्षिजन के कारण लीवर कैंसर से लेड़ने मत कर सकते हैं जामून को नास्ते के रूप में कच्छा खाया सकता है या उन्हें स्मूदी में ताजा या जमे हुए इस यह पित के उत्पादर को पढ़ावाद देने मेर्थ करता है और पित मुत्रासर के समगर कार काज में सुधार करता है एक और ब्लड को सुध करने वाला अंग लीवर ही होता है नंबर चार दोस्तों दूद थिसल एक चड़ी बूटी है जो लीवर को मजबूत बनाती है इस दूद थिसले विभीन डिटॉक्स चाय के साथ तिंचर या कैपसूल के रूप में पाया जा सकता है नंबर पांच सेब का सिरका दोस्तों सेब का सिरका रोजाना खाने से आपके सरीर में बहुत ही लापकारी प्रभाव मिलेंगे और साथी साब्थ आप इसे पी भी सकते है क्योंकि इसमें बहुत सारा लीवर साफ करने वाले योगिक होते हैं सिरका हमारे लीवर को साफ करने में एक बहुत ही बड़ा रोल प्ले करता है